हेलो गाइस, मैं हूं अभिषेक और भाई ये है हमारे पास आज एक काफ़ी कमाल का पौधा और साथ ही साथ गाइस ये जो पौधा है काफ़ी समझदार भी है। अगर गाइस हम अपनी स्किन की बात करें तो हम अगर अपनी स्किन पे टच करते हैं तो हमें पता लग जाता है कि हमने कहाँ पे टच किया है। और ऐसी ही खूबी इस पौधे के अंदर भी है। मतलब अगर हम इस पौधे की पत्तियों पे टच करें तो इसे पता लग जाता है कि हमने इसकी कौन सी पत्ती को टच किया है, उस पत्ती को फिर ये बंद कर देता है। जी हाँ गाइस, काफ़ी कमाल और समझदार पौधा है और इस पौधे का नाम है chui mui और इंग्लिश में इसका नाम है shame plant. तो गाइस आज मैं इस पौधे की आपको बिहेवियर दिखाने वाला हूँ कि ये कैसे बिहेव करता है। बस आप वीडियो को एंड तक पूरी देखिए, नीचे जो लाइक का बटन है उसको दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो इस पौधे की सारी पत्तियाँ अभी खुली हुई हैं। देखिए अगर अब मैं इस पर इनकी पत्तियों पे टच करूँगा तो देखिए ये कैसा बिहेव करेगी, मतलब इसकी जो पत्तियाँ हैं वो बंद हो जाएगी। देखिए यहाँ पर इस ये पत्तियाँ इस पर मैं टच करता हूँ, देखिए गाइस किस तरह से ये जो पत्ती हैं वो बंद हो गई है। देखिए मैं इस पर टच करता हूँ, पूरी पत्ती ये बंद हो जाएगी धीरे धीरे। देखिए गाइस ये वाली पत्ती भी मैंने टच किया तो गाइस यही वाली पत्ती ही बंद हुई है और इसकी जो अगल बगल वाली पत्तियां हैं वो अभी भी खुली हुई हैं। तो अगर मैं इसकी अगल बगल वाली पत्ती पे भी टच कर देता हूँ तो वो भी देखिए बंद हो जाएगी। ये देखिए गाइस, देखिए, ओहो। तो गाइस देख सकते हैं ये जो सारी पत्तियां हैं, इसमें चार पत्तियां थी इस टहनी में और चारों की चारों पत्तियां वो बंद हो गई हैं और देखिए किस तरह से बंद हो गई हैं। लेकिन गाइज अगर ये बंद हो गई हैं तो थोड़ी देर कम से कम पाँच दस मिनट बाद ये वापस से खुल जाएंगी, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती। देखिए मैं आपको और पत्तियाँ करके दिखाता हूँ। ये देखिए किस तरह से ये टच करने के बाद ही तुरंत एकदम बंद हो जाती हैं। देखिए किस तरह से ये सारी पत्तियाँ बंद हो गई हैं। और गाइज इसमें एक चीज़ और है, अगर हम इसकी डायरेक्ट टहनी पे टच करें तो इसकी जो टहनी है वो नीचे की तरफ झुक जाती है। देखिए मैं करके दिखाता हूँ आपको। देखिए अगर इसकी टहनी पे मैं टच करूँ तो वो नीचे की तरफ झुक जाएगी। ये वाली तो झुक चुकी है पहली, ये वाली जो पीछे वाली है ये ऊपर वाली को मैं करके देखता हूँ। देखिए देखिए गाइस किस तरह से नीचे की तरफ लटक गई है। ये वाली भी करता हूँ। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं ये सारी इधर की मैंने जो पत्तियां हैं वो सारी बंद कर दी हैं टच कर करके। और मतलब ये जो plant है काफ़ी मज़ेदार है, मतलब इस पर टच करो तो मतलब सारी पत्तियां इस तरह से बंद हो जाती है, काफ़ी मज़ेदार है। तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो या कुछ नई चीज़ सीखने को मिली हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। मैं मिलता हूँ गाइस आपको नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया करते हुए, तब तक के लिए बाय बाय।